लेखा सास्तर कक्सावारा अध्यापांच कम्पनी लेखे अंसों रिणों पत्रों का निर्गवन बी नमस्कार मित्रों में रामावदार बटू का आपकर स्वागत करता हूँ मैं एक श्वयपाठी विद्यारती हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ कि मुझे सत्र परतिसा से अधीक याद हो जाता है परशन एक कम्पनी अधिनियम 2013 की अनुसुची थर्ड के अनुसार परतेगवर्ग की पूंजी को किन रूपों में दर्साना आवश्यक है उत्तर आधिक्तम पूंजी दो निर्गमीत पूंजी और तीन पार्थित पूंजी की रूप में दर्साना आवश्यक है परशन दो अधिकर्थ पूंजी किसे कहते हैं उत्तर कंपनी अदिनियम 2013-128 के अनुसार अधिकर्थ पुंजी या पंजिकर्थ पुंजी से आसाए उस पुंजी से है जो कंपनी के पारसद सीमा नियम दुआरा अधिकर्थ पुंजी की अधिक्तम राशी हो कम्पनी के पारसद सीमानियम में पुझी की अधिक्तम राशी व्यक्त की जाती है उसे अधिकर्ट पुझी कहते हैं इस पुझी में दोनों परकार के अंसों समता अंस तता पुरुवाधिकार अंस को पर्थक परथक दर साया जाता है प्रस्न 3 कि निर्गमित पूंजी किसे कहते हैं कुत्तर कम्पनी अधिनियम की दहरा 2013 दोपच्चास के अनुसार निर्गमित पूंजी से आसे एसी पूंजी से है जिसे कम्पनी द्वारा समय समय पर आभिदान के लिए निर्गमित किया जाता है इस फरकार निर्गमित पुंजी अधिगर्थ पुंजी का ही एक भाग है जिसे कमपनी द्वारा अभिदान के लिए निर्गमित किया गया है कम्पनी द्वारा जनता को नगद धनिया किसी अन्य परतिफल के बदले निर्गिमित किये गए अंसों के अंकित मुले को निर्गिमित पुंजी कहते हैं पर्षन चार पार्थित पुंजी किसे कहते हैं उत्तर कम्पनी अधिनियम दो जार तेरा गी धारा दो च्छिनासी के अनुसार पार्थित पुंजी से आए पुंजी के उस भाग से है जो समय समय पर कम्पनी के सदस्चों दुआरा पार्थित की गई हो इस परकार पार्थित या अविदत पूंजी निर्गमित पूंजी का एक भाग है जिसके लिए अविदान किया जा चुका है पर्शन पांच मांगी गई पूंजी किसे कहते हैं उत्तर कम्पनी अदिनियम 2013-211 के अनुसार मांगी गई पूंजी से आसे पूंजी की उस भाग से है जिसे भुगतान है तू मांगा जा चुका हो इस प्रकार पार्थित पूंजी का ये भाग जिसे कम्पनी द्वारा अंचिधारियों से मांगा जा चुका है पर्षन 6 पर्दत पूंजी किसे कहते हैं उत्तर कम्पनी अदिनियम 2013-264 के अनुसार पर्दत अंचिधारियों से आसे जमा किये उन धनराशियों के योग के समतुले से है जो निर्गमित किये अंच ओपर पर्दत रूप से प्राप्त हो गई हो तता इसमें कम्पनी के अंचों के संदर्म में पर्दत रूप में जमा की गई राशी सामिल है लेकिन इसमें ऐसे अंचों के सम्मन्द में प्राप्त अन्य राशी जिसे किसी भी नाम से जाना जाता हो को सामिल नहीं किया जाएगा पर्शन साथ बकाया मांग किसे कहते हैं उत्तर अंस पुन्जी ये सम्मंद में कमपनी द्वारा गई वहरासी जिसका अंस दारी ने भुगतान नहीं किया जाया है बकाया मांग कहलाती है पर्शन आठ लेखंगन कीमपनी में बकाया मांग को किस परकार लिखा जायेगा उत्तर बकाया मांग को अंस पुन्जी शिर्शक में मांगी गई पुन्जी से गटा कर लिखा जाता है पर्शन नो क्या बकाया मांग राशी पर कमपनी द्वारा व्याज वसूल किया जा सकता है यदि हां तो कितना हां कमपनी द्वारा साड़नी एफ के अनुसार दस परतिसत वार्शिक दर से व्याज वसूल किया जा सकता है पर्शन दस अग्रिम मांग राशी क्या है उत्तर एक कम्पनी को यदि उसके अंतर नियमों में वर्णित हो नय मांगी गई मांग राशी के समझ में प्राप्त राशी को स्विकार कर सकती है जो अग्रिम मांग कहलाती है पर्शन ग्यारा चित्थे में अग्रिम मांग राशी को किस सिर्षक से दर साया जाएगा उत्तर चित्थे में इसे चालुदाईत्य शिर्षक के उपसिर्षक अन्य चालुदाईत्यों के अंतरगर दर साया जाता है पर्शन बारा क्या अग्रिमांग की राशी पर कंपनी ब्याज दे सकती है यदि हाँ तो कितना हाँ साड़नी एफ के अनुशार अग्रिमांग की राशी पर कंपनी बारा परतिसत वार्शी दर्शी ब्याज दे सकती है प्रशन तेरा एक कमपनी अंसों का निर्गमन क्यों करती है उत्तर एक रोकड नगद राश्ची के अतिरिक्त किसी अन्य परतिफल के लिए या दो रोकड के लिए कर सकती है पर्शन चोदा रोकड के आलावा किसी अन्य परतिफल के लिए अन्य परतिफल के लिए अन्य परतिफल के बदले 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 अन् उत्तर जब एक कमपनी तो अंसों के निर्ग्मन की राशी चेक ड्राफ या अन्य रूप से प्राप्त होती है तो ये रोकड के लिए अंसों का निर्ग्मन कहलाता है पर्शन सोला अंसों के निर्ग्मन पर राशी का भुगतान कितने प्रकार से हो सकता है उत्तर दो प्रकार स एक आयदन पर एक मुस्त और दो संपून राशी किस्तों में पर्शन 17 आयदन पर एक मुस्त देई राशी क्या है उत्तर जब अंसों के निर्गमन पर समस्त राशी आयदन पत्र के साथ देई हो एक मुस्त देई राशी कहलाती है प्रेशन अठारा संपूर्ण रासी किस्तों में दे कब कहलाती है उत्तर अंसों के निर्गमन की रासी विभीन इस्तरों पर यदा आवेदन आमंटन तथा एक या अधिक मांगों पर दे हो तब किस्तों में दे रासी कहलाती है प्रेशन गुंदिस सारवजनी कमपनी किन दो में से एक परकार के अंसों का निर्गमन कर सकती है उत्तर ए सम्मुले पर अंसों का निर्गमन या प्रेमियम परव्याजी पर अंसों का निर्गमन कर सकती है प्रंसन 20 सम्मूले पर निर्गमन क्या है उत्तर जब अन्सों को उनके अंकित मुले पर ही निर्गमित किया जाते है तो इसे सम्मूले पर निर्गमन करते हैं जब अन्सों को उनके अंकित मुले से अधिक मुले पर निर्गमित किया जाता है तो ये अन्सों का प्रीमियम पर या परव्याजी पर निर्गमन कहलाता है, जैसे एक कमपनी द्वारा रुपी 10 वाले अंसों का निर्गमन रुपे 15 पर्तियंस की दरपर करना प्रश्न 22 क्या कमपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर कर सकती है यदि हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों नहीं उत्तर पुर में कमपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर भी कर सकती थी लेकिन कमपनी अधिनियम 2013 की दारा तरेपन के अनुसार कोई भी कमपनी अपने अंसों का निर्गमन बट्टे पर नहीं कर सकती है धारा 54 के अनुसार श्वेट समतांस बट्टे पर निर्गमित किये जा सकते हैं परस्ण 23 बट्टा किसे कहते हैं ये कितने परकार का होता है उत्तर सामानेत है किसी उत्पाद पर निर्माता द्वारा छूट या कटोती जो अंकित मुले से कम करके दी जाती है उसे बट्टा कहते हैं ये दो परकार का होता है एक व्यापारी बट्टा वे दो नगद बट्टा प्रस्न चोईस व्यापारी बट्टा किसे कहते हैं उत्तर जब निर्माता अपने गरायक को अंकित मुले अथ्वा विख्रे मुले पर एक निश्चित दर्षे कटोती देता है तो उस छूट या कटोती को व्यापारी बटा कहते हैं पर्षन 25 नगद बट्टा किसे कहते हैं। उत्तर गरायक को तुरंत अथवा एक निष्च अवदी के अंदर नगद बुगतान करने के उद्देशे से जो छूट दी जाती है उसे नगद बट्टा या रोकड बट्टा कहते हैं। पर्षन 26 क्या बट्टे का लेखा पुष्टकों में किया जाता है। उत्तर हाँ नगद बट्टा का लेखा पुष्टकों में अवश्य किया जाता है। बट्टा दिये जाने पर बट्टा खाता डेविट किया जाता है और बट्टा प्राप्त होने पर बट्टा खाता क्रेड किया जाता है प्रशंफ त्साम्टा अंस किसे कहते हैं उत्तर स्वीट सम्तां से तात्पर यह एसियां सों से जो कम्पनी के करमचारिया किसी अन्ने लाप प्रदाता या हिटेशी का रियायती मुले पर आमडित कहले हो . 28. अंस निर्गमन की परिक्रिया क्या है? उत्तर एक सारोजनी कमपनी द्वारा अंसों के निर्गमन हैतु कमपनी अधिनियम 2013 दधा भारतिय पर्ति भूतियें विनिमे बोर द्वारा इस समन्ध में जारी दिशा निर्देशों का पालन करना पड़ता है. 29. कमपनी अधिनियम 2013 और भारतिय पर्ति भूतियें विनिमे बोर के दिशा निर्देशों की अनुसार अंसों के निर्गमन की परिक्रिया के महत्य पूण बिंदु क्या है? उत्तर एक प्राइवीवरन निर्गमन दो अंसों के लिए आवेदन तीन अंसों का आमबंटन और च प्राइवीवरन का निर्गमन क्या है? उत्तर कमपनी अधिनियम 2013 की धारा दो सत्तर के अनुसार पर विवरन एक लिखित सूचना परिपत्र या अन्य प्रलेख होता है जो एक समामेलित संस्ता की परति भूतियों का अक्रिये या अभिधान करने एतु जनता से प्रस्ताव आमंत्रीत करता है अर्थात प्रेवीवरन जनता को सार्वजनी कमपनी की परति भूति क्रिये करने के लिए दिया जाने वाला आमंत्रण है पर्ष्ण 31 प्रेवीवरन निर्गमन में कौन सी बातों का उलेख होता है और इसका उद्धे से क्या होता है? उत्तर प्रेवीवरन में सामानेते कंपणी का इधियास मुख्य उद्धे से वर्तमान व्यापार परिजन योजनाओं की जानकारी एम परबंद आधी का विर्वन दिया जाता है अंस निर्गमन एतु एक सार्वजनी कंपणी प्रेविवरन का निर्गमन करती है प्रेशन 32 अंसों के लिए आवेदन क्या है उत्तर प्रेविवरन के आधार पर जो व्यत्ती कंपणी के अंस खरीदना चाते हैं वे निर्धारित आवेदन पत्र भरकर आवश्यक निर्धारित राशी के साथ कंपणी के बेंग में जमा कराते हैं प्रश्न तेतीस आवेदन पत्र के साथ जो राशी जमा कराई जाती है उसे क्या कहते हैं उत्तर उसे आवेदन की राशी कहते हैं प्रस्न चोटीस आवेदन पर कितनी राशी प्राप्त करना आवशेक है उत्तर कमपनी अधिनियम 2013 की धारा 49 दो के अनुषार आवेदन परतेक परतिभूति के अंकित मुल्य का कम से कम पांच परतिसत प्राप्त करना आवशेक है या वै धनराशी जो सेबी दुआरा कानुन बनाकर इस समंद में निर्दारित की जाए तदानुसार अंस आवेदन राशी अंस के निर्गमन मुले के 25 परतिसत से कम नहीं होनी चाहिए प्रश्ण 35 अंसों का आमटन किसे कहते हैं उत्तर अंसों के आमटन से आसे अंसों का आवेदकों के मद्दे बंटवारा करने से हैं य कारिय संचालक मंदक द्वारा अधिनियम के विभिन प्रावधानों के तहत किया जाता है एक आवेदक को अंस आमटित होने के उपरान थीवे अंस धारी बनता है अंस आवेदन से पूर्वे एक सारवजनी कंपनी किन प्रावधाना का पालन करना होता है उत्तर नियूंतम अभिदान पर्ति भूत्ती के अभिदान एतु आवेदन प्राप्त राशी को जमा रखना तीन न्यूंतम अभिदान राशी प्राप्त करने की अवदी चार स्टोक अथ प्रस्ण शेंज को आवेदन, पांच आवेदन परफ्ट जारी करना, छे रिष्टार को आवेदन रिटन बेजना, साथ अंस परमान पत्र और आठ प्रारंबिक सारवजनिक निर्गमन आदि प्रावधानों को पूर्ण करने के उपरांध ही एक सारवजनिक कमपनी द्वारा अंसों का आवंडन किया जा सकता है, प्रस्ण 37, अंसों के आवंडन से पूर्ण कमपनी को कितना नियुनतम अविधान प्राव्ट होना चाहिए, उत्तर धारा 49, एक के अनुसार कमपनी द्वारा अपनी परति भूतियों का आवंडन तब तक नहीं किया जा सकता है कि जब तक कि परविवरण में वर्णित नियूंतम राज्षी के लिए अविदान प्राप्त नहीं हो जाए। तक कि परविवरण में वर्णित नियूंतम राज्षी के लिए अविदान प्राप्त नहीं हो जाए। प्राप्त नियूंतम राज्षी के लिए अविदान राज्षी के लिए अविदान राज्षी के लिए अंसों की उन रख्मों को सामिल नहीं किया जाएगा जो मुद्रा के अत्रिक्त किसी अन्य रूप में दे हो। प्रश्षी के लिए अविदान किया है। उत्तर जिन आवेदकों को अंसों का आवंटन किया गया है कमपनी सची उन आवेदकों को आवंटन पत्त बेजता है जिन आवेदकों को कोई अंस आवंटन नहीं किये गये हैं तो उन्हें खेद पत्तर के साथ उनसे प्राप्त आवेदन रासी उचित माध्यम से लोटा दी ज कंपनी को आमंटन के 30 दिनों के बीतर अथ्वा रेजिस्टरार द्वारा बढ़ाई गई अवदी के बीतर कंपनी को रेजिस्टरार के पास आमंटन रिडर बेजना होता है इस रिटन के साथ ही कंपनी सचीव या एक संचालक द्वारा इस आसे का गोशनापत्र भी वेजा जा पर्षन 43 अंस पर्मान पत्र क्या है उत्तर अंस पर्मान पत्र उसमें निर्दिष्ट अंस ओपर किसी सदस्य के आधिकार होने के मूल पर्मान है पर्षन 44 अंस पर्मान पत्र इस बात का पर्थम द्रष्टा शाक्ष है कि उसमें लिखित अंसों का अधिकार है यह पर्मान पत्र अंस ध्राय के स्वामीत स्वामियों में इसे पर नमित स्वामी को अंस परमान पत्र कीदी गई सुदूर्पी की को सुदूर्पी की मानी जाती है परस्फन 44 परारंबिग शार्वजनिक निर्गमन क्या है उत्तर अंसों के अविदान एतु जनता को आमंत्रीत करने तु किये गए प्रस्ताव को प्रारंबिक सार्वजनिक निर्गमन प्रस्ताव का जाता है प्रश्ण 45 अंसों पर मांग क्या है उत्तर आवेदन पत्र के साथ एवं अंस आमंटन पर मांगी गई राशियों के पस्चात यदि अंसों पर देई राशी का कुछ भाग सेश रहता है त कंपनी इस राशी को किस्तों में वसूल करती है ऐसी परते किस्त अंसों पर याचना या मांग कहलाती है अंसों पर मांग कंपनी के अंतर नियमों में दिये गए प्रावदानों के अनुरूप की जाती है प्रश्ण 46 किसी कंपनी में यदि अंसों पर मांग के समंद में अंत पर मांग का प्रावधान नहीं होने की इस्तती में कंपनी अधिनियम दो जार तेरा की सारणी एफ को प्रावधान लागू होंगे परसंट सेंतारीस कमपनी अधिनियम दोजार तेरा की सालनी एफ में अन्सों पर मांग के क्या प्रागान है उत्तर एक दो मांगों के मद्दे कम से कम एक माह का अंतरों नावश्यक है 2. किसी मांग की राशी अंसों में अंकित मूले के 25 पर 30 सच से अधिक नहीं होगी 3. अंसदारकों को राशी चुकाने के लिए कम से कम 14 दिन पूर्वर सूथना दी जाएगी 4. एक ही वर्क के सभी अंसों पर मांग की राशी एक समान होनी चाहिए 5. यदी कोई अंसदारी अंसों पर देए मांग की राशी का निघारी तिति तक भुगतान नहीं करता है तो कमपनी बकाया राशी पर भुगतान की देए तिति से भुगतान की वास्त्विक तिति तक की अवधी पर 10 पर 30 सपवार्षि की दर्शे ब्याज उसूल कर सकती है कि मांगों से सम्मंदित होती है सार्णी एफ के अनुसार उसका क्या किया जाता है उत्तर येदी कंपनी के अंतर नियमों में वर्णित हो तथा संचालन मंडल उचित समझे तो इस अगरिम याचना रासी को स्विकार कर सकता है इस अगरिम प्राप्त राशी पर अगरिम अवदी के लिए अधेकतम बारा परतिसत वार्शिक दर्से ब्याज दै होगा धन्यवाद